हेलो एवरीवन, आप लोग का बहुत बहुत स्वागत है study point यूट्यूब चैनल पर। और आज के इस पर्टिकुलर वीडियो सेशन में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं रीजनिंग की जो सीरीज़ चल रही है, इसके नेक्स्ट पार्ट को हम लोग डिस्कस करेंगे। फाइव मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को मैं आपसे डिस्कस करूंगी, ट्रिक भी आपको इस वीडियो में ज़रूर बताऊंगी मैं। और आपको बता दूं कि रीजनिंग की प्लेलिस्ट बनी हुई है, जीके की, करंट अफेयर की, मैथ्स की, सभी की प्लेलिस्ट बनी हुई है, आप उन वीडियोस को ज़रूर देखिएगा। साथ ही साथ मैं आपको बताना चाहूँगी कि देखिए मैथ्स के लिए स्पेशल चैनल क्रिएट किया गया है, जिसमें लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और कमेंट सेक्शन में मेंशन किया है, तो उस चैनल को आप लोग ज़रूर ज्वाइन कीजिए, क्योंकि उसमें मैथ्स के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को मैं आपसे डिस्कस करती हूँ। तो चलिए हम लोग अपना आज का अपना डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, ये रिलेटेड है कैलेंडर से, ठीक है। कैलेंडर के क्वेश्चन को सॉल्व करना मैंने आपको बताया है। आज हम लोग एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे और इस तरह के क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं। क्वेश्चन है, यदि उनतीस सितंबर उन्नीस सौ छह को रविवार था तो दिसंबर उन्नीस सौ छह को कौन सा दिन था? आपके सामने चार ऑप्शन दिया हुआ है, ठीक है। तो हम लोग इसको सॉल्व करना बताएंगे कैसे सॉल्व होता है। देखिए कैसे करते हैं इस तरह के क्वेश्चन को सॉल्व। सबसे पहले हम उसको पैटर्न वाइज लिख लेते हैं, ठीक है, एक तरीके से लिख लेते हैं कैसे। इसमें आपको उनतीस सितंबर दे रखा है और लास्ट तीस दिसंबर दे रखा है, तो आपको बताना है कि तीस सितंबर को कौन सा दिन होगा। देखिए सबसे पहले उनतीस सितंबर है, ठीक है, तो सितंबर का उनतीस वाला दिन बीत चुका है, ठीक है, क्योंकि उस दिन रविवार है। बचा सितंबर कितने दिन का होता है? तीस दिन का होता है, ठीक है, तो उनतीस दिन तो बीत चुका है, बचा क्या है? सिर्फ एक दिन। सितंबर का एक दिन रखा। सितंबर और दिसंबर के बीच में कितने महीने आते हैं? सितंबर का तो मैंने एक दिन लिख लिया है, फिर सितंबर के बाद अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर। अक्टूबर में कितने दिन होते हैं? थर्टी वन डेज़ होते हैं। नवंबर में कितने दिन होते हैं? थर्टी डेज़ होते हैं। अब आती है बात दिसंबर की, तो आपको तीस दिसंबर का ही आपको दिन बताना है। जैसा कि आपको पता है कि दिसंबर जो है एक इकतीस दिन का होता है, तो हम लोग यहाँ पे तीस लिखेंगे, क्योंकि हमें तीस दिसंबर का हमें डेट पता करना है। डेट तो है ही, दिन पता करना है। तो हम क्या करेंगे, इन सबको प्लस कर लेंगे, ठीक है। इस तरह के क्वेश्चन को ऐसे सॉल्व किया जाता है, इसकी यही ट्रिक है, ठीक है। सारे दिन को लिख लेते हैं, फिर दिनों को हम लोग करते हैं जोड़, जोड़ देते हैं। तीस और तीस साठ, साठ इकतीस इक्यानवे, इक्यानवे प्लस एक बानवे, कितना आया? नाइन्टी टू, बानवे। अब इस बानवे को हम लोग डिवाइड करते हैं किससे? सेवन से, क्योंकि एक हफ्ते में सात दिन होते हैं। तो यहाँ पे हुआ सात एक कम सात, ये यहाँ पे टू लिख लिया, फिर सात त्रिक इक्कीस, ठीक है, माइनस किया, बचा एक। तो जो रिमाइंडर बचता है, जो शेषफल होता है, जो कि एक बचा है, ठीक है, शेषफल कितना था?
एक, तो उसी रविवार के बाद हम लोग प्लस वन कर देंगे, यानी कि रविवार के दिन क्या आता है, रविवार के दिन आता है सोमवार, जो कि हमारा ऑप्शन बी में साफ साफ है। तो यहाँ पे ऑप्शन बी हो जाएगा हमारा करेक्ट आंसर। यदि उनतीस सितंबर 1906 को रविवार था तो 30 दिसंबर 1906 को सोमवार होगा। ये है एक तरीका, मैंने आपको यहाँ पे समझाया है, इसलिए आपको थोड़ा समय लग गया। इस तरह के क्वेश्चन को हम लोग चार से पाँच सेकेंड में सॉल्व कर लेंगे। I hope इस तरह के क्वेश्चन आपको सॉल्व करना आ गया होगा। तो हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। एक सेकेंड, अब हमारा क्वेश्चन है फाइंड द मिसिंग नंबर से। दिए गए विकल्पों में से, विकल्प मैं अभी आपको बता दे रही हूँ क्या क्या है, दिए गए विकल्पों में से लुप्त संख्या ज्ञात करना है आपको, ठीक है। लुप्त संख्या जैसे कि आप देख रहे हैं इस तरह का आपको ब्लॉक बना के दे रखा है, सभी नंबर दे रखे हैं, ठीक है, बट यहाँ पर एक नंबर मिसिंग है, यही मिसिंग नंबर आपको बताना है। इस तरह के क्वेश्चन को मैंने सॉल्व करना आपको बताया है, फिर से मैं आपको बताऊंगी। चार ऑप्शन आपके सामने दे रखा है। कैसे सॉल्व करते हैं इससे पहले आपको ध्यान देना है कि किस तरह का ब्लॉक में नंबर का पैटर्न कैसे सजा हुआ है। देख रहे हैं यहाँ पे नंबर है, देखिए अगर लास्ट में बड़ी संख्या दे रही है, ठीक है, तो हम कैसे सॉल्व करेंगे, लेफ्ट टू राइट जा करके, ठीक है। अगर मान लीजिए यहाँ पे बड़ी संख्या दी होती इस साइड, तो हम लोग अप टू डाउन सॉल्व करते, ठीक है। बट जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पे कैसा पैटर्न दे रखा है, लास्ट में बड़ी संख्या दे रखी है, ठीक है, तो हमारा पैटर्न कैसा होगा, लेफ्ट टू राइट। इस तरह पे हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। ये तो मैंने बता दिया दो तरीके, ठीक है। अब कैसे सॉल्व करना होता है देखिए, सबसे पहले हमें देखना है यहाँ पे है थर्टी टू, थर्टी टू आए कैसे है, चार में हम लोग तीन प्लस करते हैं, तीन में दो प्लस करते हैं और फिर आठ प्लस करते हैं, चार तीन सात, सात दो नौ, नौ आठ सत्रह। तो क्या थर्टी टू आ रहा है? नहीं आ रहा है, यानी कि प्लस करने से हमारा नहीं आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे कौन सा पैटर्न फॉलो होगा आपको वो देखना पड़ेगा। सबसे पहले आपको दे रखा है यहाँ पे चार तीन दो आठ और बत्तीस। तो हम लोग क्या करते हैं, यानी कि अब क्या करते हैं, चार को तीन से मल्टीप्लाई करते हैं, चार तिहाई बारह, बारह को दो से करते हैं, बारह दूनी चौबीस। अब चौबीस आ गया है, चौबीस में हम लोग आठ प्लस करते हैं तो क्या बत्तीस आ रहा है? जी हाँ बत्तीस आ रहा है। अब हम लोग चेक करते हैं क्या ऐसा ही पैटर्न सेकंड में फॉलो हो रहा है कि नहीं, ठीक है। पाँच तिहाई पंद्रह, ठीक है, मल्टीप्लाई किया तो पंद्रह, पंद्रह एकम पंद्रह, ठीक है, तीनों को मल्टीप्लाई किया तो पंद्रह आया। पंद्रह में नौ जोड़ने पर चौबीस आ रहा है कि नहीं, पंद्रह प्लस नौ चौबीस आ रहा है, यानी कि यहाँ पे भी पैटर्न हमारा फॉलो कर रहा है, यहाँ पे भी फॉलो कर रहा है। अब हम लोग थर्ड वाले में भी ऐसे ही चेक करेंगे, ठीक है। प्लस करने पे हमने देखा था, प्लस करने पे नहीं आया, फिर हम लोग ने क्या किया, इसको मल्टीप्लाई किया, इसको मल्टीप्लाई किया, देन इसको प्लस किया, फिर इसी तरह हमने पाँच को तीन से गुणा किया, तीन को, फिर जो आंसर आया उसको एक से गुणा किया, फिर नौ प्लस किया। अब हमको देखना है कि यही पैटर्न क्या दूसरे वालों में फॉलो हो रहा है या नहीं, ठीक है। तो देखते हैं, सात को तीन से किया, सात त्रिक इक्कीस। अब इक्कीस को तीन से करेंगे, इक्कीस को तीन से गुणा करेंगे, तीन एकम तीन, तीन दूनी छः। अब तिरसठ में सात प्लस करेंगे, सत्तर आ रहा है, तो जी हाँ आ रहा है। यानी कि हमारा पैटर्न क्या हुआ कि तीनों को मल्टीप्लाई करके लास्ट वाले को ऐड करके यहाँ पे आ रहा है, इनको मल्टीप्लाई करके लास्ट वाले को ऐड करके ये आ रहा है, फिर इसको मल्टीप्लाई करके लास्ट वाले को प्लस करके सत्तर आ रहा है। तो हम लोग अपना लास्ट वाला भी चेक करते हैं, यानी कि दो नवा अट्ठारह, ठीक है। अब अट्ठारह को चार से करते हैं, अट्ठारह को चार से करेंगे तो क्या आएगा, फोर एट ज़ा थर्टी टू, फोर एक फोर वन ज़ा फोर, सेवेंटी टू, ठीक है। सेवेंटी टू में हम लोग जब बारह जोड़ते हैं तो यहाँ पे आता है चौरासी, जो कि हमारा ऑप्शन बी में साफ साफ दिख रहा है। तो यहाँ पे मैंने आपको सॉल्व करना बताया कि इस तरह के क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करते हैं, ठीक है। तीन को गुणा करके लास्ट वाले को ऐड करके ये आ जाएगा। इसी तरह मैंने यहाँ पे तीनों को मल्टीप्लाई किया, लास्ट वाले को प्लस किया और यहाँ पे आ गया हमारा आंसर चौरासी, एटी फोर, जो कि ऑप्शन बी में साफ साफ दिख रहा है, ठीक है। क्योंकि यहाँ लास्ट में बड़ी संख्या थी तो हमने इस तरह से देखा, अगर यहाँ पे होती तो हम लोग इस तरह जाते हैं, ठीक है। तो ये हमारा क्वेश्चन था, यहाँ पे ऑप्शन बी हो जाएगा हमारा करेक्ट आंसर, ठीक है। वीडियो आपको अच्छा लगे तो अपने फ्रेंडशिप सर्किल में, व्हाट्सएप, फेसबुक, हर जगह अपने स्टडी ग्रुप में इसको शेयर ज़रूर कीजिएगा। और लास्ट का क्वेश्चन मैं आपसे पूछूंगी जिसका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में देना है। कोडिंग डिकोडिंग का ये है क्वेश्चन। नेक्स्ट कैसे करते हैं, पहले बात हमें क्वेश्चन को पढ़ लेना है। क्या देखा है, यदि एम ई के एल एफ का कोड है nine one seven eight two और L L L J K का कोड है एट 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 सिक्स सेवन, तो आपको आई जी एच ई डी का कोड क्या होगा। चार ऑप्शन आपके यहाँ पे दे रखे हैं। सबसे पहले हमें देखना है कि कौन सा यहाँ पे कोड फॉलो करेगा। आपको पता है कि एम का कोड क्या होता है, एम का कोड होता है तेरह, ई का कोड होता है पाँच, ठीक है, के का कोड होता है ग्यारह और एल का कोड होता है बारह और एफ का कोड होता है छः। तो क्या ऐसा कुछ हमारा इससे मैच हो रहा है, दिख रहा है आपको ऐसा कुछ मैच होता हुआ? बिल्कुल एकदम ही नहीं दिख रहा है, ठीक है। तो एज it is code नम जो कोड होता है उसके लिखने से हमारा सॉल्व नहीं हो रहा है, तो हमें कुछ और सोचना पड़ेगा। क्या करना पड़ेगा देखते हैं। देखिए सबसे पहले इन सभी का कोड हम लोग लिख लेते हैं अच्छे से, ठीक है। क्या दे रखा है, एम ई के एल एफ, ठीक है। तो एम का कोड मैंने आपको बताया क्या था, तेरह था, ई का क्या था, पाँच था, के का क्या था, ग्यारह था, एल का क्या था, बारह था, एफ का क्या था, छः था, ठीक है। अब इसमें से अगर हम लोग चार माइनस कर देते हैं, क्योंकि हमें लाना है nine one seven eight two, minus four कर देते हैं, यहाँ माइनस फोर कर देते हैं, यहाँ माइनस फोर कर देते हैं, यहाँ माइनस फोर कर देते हैं और यहाँ माइनस फोर कर देते हैं। तो हमारा आंसर क्या आता है, हमारा आंसर आता है, मैं यहाँ लिख दे रही हूँ, जगह की कमी है, तेरह में से चार गए नौ, पाँच में से चार गए एक, ग्यारह में से चार गए सात, बारह में से चार गए आठ और छः में से चार गए दो। तो हमारा यहाँ पे करेक्ट यहाँ पे बैठ रहा है, ठीक है। ये ठीक है, यानी कि जो हमें कोड दिया है सिंपल सा वही वही कोड लिख करके माइनस चार कर देना है, तो हमारे यहाँ पे सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। तो यही पैटर्न यहाँ पे भी फॉलो होगा। मैंने चेक किया हुआ है, अभी मैं यहाँ पे बताऊँगी तो ज़्यादा टाइम लग जाएगा, बट मैंने चेक किया हुआ है, ठीक है। अब हम लोग लास्ट को देखते हैं कि कैसे होगा, ठीक है। पहले हम लोग एज it is यहाँ पे लिख देते हैं क्या क्या दिया हुआ है। आई जी एच ई डी, ठीक है। अब हम लोग लिखते हैं इसका सारा कोड क्या है। आई का कोड होता है नाइन, जी का होता है सेवन, एच का होता है एट, ई का होता है फाइव, डी का होता है फोर। मैंने क्या किया था, माइनस आपको करना है चार, माइनस चार, माइनस चार। हर क्वेश्चन में चार नहीं करना है, हमारे क्वेश्चन के अकॉर्डिंग हमें चेंज करता रहना, रहना पड़ेगा, ठीक है। यहाँ पे फोर, ठीक है। तो अब माइनस करते हैं हम लोग, माइनस करने पे क्या क्या आता है चेक करना पड़ेगा, ठीक है। नाइन से फोर गए फाइव, सेवन से फोर गए थ्री, एट से फोर गए फोर, फाइव से फोर गए वन, फोर से फोर गए ज़ीरो, ठीक है। ये हो गया हमारा करेक्ट आंसर जो कि हमारा ऑप्शन सी में साफ साफ दिख रहा है। देखिए ये तो मेथड हो गया सिंपल मेथड जो कि मैंने आपको बताया। इसको हम लोग ऐसे भी सॉल्व कर सकते हैं, ज़्यादा हमारा टाइम भी बचेगा। इसका वाला कोड हमने जब किया था आई जी एच ई डी, तो आई में हमारा एक सेकेंड, जब हमने आई जी एच ई डी से किया था तो आई पे हमारा आया था फाइव, यानी कि फाइव और कहीं आपको दिख रहा है स्टार्टिंग में, फाइव सिर्फ यहीं पे दिख रहा है और कहीं नहीं दिख रहा है। तो एलिमिनेशन मेथड से हमारा टाइम थोड़ा बच जाएगा और सी हो जाएगा सही, ठीक है। तो ये भी आप थोड़ा चीज़ों को ध्यान दीजिएगा। तो यहाँ पे हमने क्वेश्चन सॉल्व किया। अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं। क्वेश्चन है, दी गई श्रृंखला में कौन सी संख्या गलत है। श्रृंखला श्रृंखला यानी सीरीज दे रखी है, क्या क्या है, चार, बीस, दस, पचास, छब्बीस, एक सौ पच्चीस। आपको बताना है कि यहाँ पे कौन सी ऐसा नंबर है जो कि गलत दे रखा है। सॉल्व करते हैं हम लोग, कैसे सॉल्व करना है देखिए, चेक करना पड़ेगा क्या दे रखा है। चार, बीस, दस, पचास, छब्बीस, एक सौ पच्चीस। तो देखिए यहाँ पे जो आपका दिया रख दे रखा है क्वेश्चन को आप लोग ध्यान से पढ़िए, क्या दे रखा है, four twenty ten fifty twenty six one twenty five. अब यहाँ पे आप लोग देखिए, सिंपल मल्टीप्लाई करने से कोई भी सीरीज़ नहीं हो रही है, प्लस करने पे भी कोई सीरीज़ नहीं बन रही है, तो हमें कुछ और करना पड़ेगा। अब देखिए यहाँ पे लिखा है फोर ट्वेंटी टेन, फोर को फाइव से मल्टीप्लाई कीजिए, फिर दो से भाग दीजिए, क्या आता है चार पंचे बीस, ठीक है, और बीस को जब हमने दो से भाग किया तो दस आ रहा है, ठीक है, तो ये तो हमारा बन गया। अब नेक्स्ट हम लोग देखते हैं, यहाँ बीस है, बीस को हम लोग पाँच से गुणा करते हैं, ठीक है, यहाँ पे आता है सौ, सौ को हमने जब दो से डिवाइड किया तो पचास हमारा यहाँ पे आ रहा है, ये भी सही है। अब हमारा आता है पचास, पचास को हम लोग पाँच से मल्टीप्लाई करते हैं, फिर दो से डिवाइड करते हैं, तो दो सौ पचास, दो सौ पचास को जब हमने दो से भाग दिया तो एक सौ पच्चीस हमारा आ रहा है, ठीक है। बट यहाँ पे हमारा ये वाला पैटर्न सही नहीं बैठ रहा है, तो यहाँ पे ऑप्शन ए हो जाएगा हमारा करेक्ट आंसर। कुछ नहीं करना है, बस आपको ध्यान देना क्या करना है, चार गुणे पाँच, चार पंचे बीस हो गया, और दो किया तो यहाँ पे दस आ गया। ऐसे भी कर सकते हैं हम लोग, और सिंपली हम लोग चेक कर सकते हैं बीस को, ठीक है, बीस को जब हमने पाँच यहाँ पे हो गया था, मैंने पच्चीस को जब हमने किया था इसके आधे को ये, ठीक है, इसके आधे को जब हमने पाँच से किया तो आ गया, फिर दो, दो से मल्टीप्लाई किया, सॉरी दो से डिवाइड किया तो यहाँ पे हमारा पैटर्न सही बैठ गया, जो कि हमारा ट्वेंटी सिक्स नहीं फॉलो कर रहा है। तो यहाँ पे ऑप्शन ए हो जाएगा हमारा सही आंसर। अगर आपको ये क्वेश्चन समझ में नहीं आया हो तो आप मुझसे कमेंट कर सकते हैं, मैं आपको फिर से बताऊंगी। पैटर्न यही है सिंपल, चार गुणे पाँच अपॉन टू, ठीक है, यानी कि फाइव से गुणा करके दो से भाग देना है, ठीक है। अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन पर आते हैं, ठीक है। ये क्वेश्चन मैंने आपसे, इस क्वेश्चन को आपको कमेंट सेक्शन में सॉल्व करके बताना है कि आंसर आपका क्या होगा, ठीक है। एक कितने क्वेश्चन मैंने सॉल्व किए, एक सेकेंड, इस क्वेश्चन को आपको तो कमेंट सेक्शन में बताना है सॉल्व करके। इस तरह के क्वेश्चन मैंने आपको कई बार बताया, एनालॉजी कहते हैं इस तरह के क्वेश्चन को। इस क्वेश्चन को मैंने आपको सॉल्व कराया, जस्ट वेट, सीरीज़ का एक क्वेश्चन कराया एंड कोडिंग का कराया, हाँ ठीक है, सारे क्वेश्चन मैंने डिस्कस कर लिए। लास्ट वाला क्वेश्चन आप जिसका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में देना है उसको आप लोग सॉल्व ज़रूर कीजिएगा। Thank you.